नेचर लवर्स देखिए, आज हम आपको एक ऐसा पौधा दिखा रहे हैं, अगर आप उसकी खेती करते हैं तो आप माला माल हो जाएंगे और अगर आप उसे घर पर गमलों में ग्रो करते हैं, उगाते हैं, तो आपके यहाँ सब्जी की कमी नहीं रहेगी। ये उस फैमिली का है जिसमें बेलें ही बेलें होती हैं, लेकिन ये जो वैरायटी हम आपको दिखा रहे हैं, ये जो पौधा आपको दिखा रहे हैं, ये बेल के रूप में नहीं होता है, ये प्लांट के रूप में होता है, थोड़ा इरेक्ट होता है। ये देखिए इस पर किस तरह से फल लगे हुए हैं, किस तरह से फ्लावर आए हुए हैं, फूल आए हुए हैं। फूल भी बहुत सुंदर होते हैं और इसकी पहली या दूसरी पत्ती आते ही उस पर फूल आने शुरू हो जाते हैं और सब्जी लगनी शुरू हो जाती है। ये आजकल मार्केट में बहुत ही प्रचलन में है और बहुत महंगा भी बिकता है। It is rich in carotenoids, vitamins, dietary fibers, minerals and phenolic compounds. Leaves are also rich in essential minerals including potassium, which is required for muscle contraction, fluid balance and chemical signaling between neurons, nerve cells. में ये बहुत ही बहुत ऐसे प्रयोग होता है और बहुत इसमें ये सारी चीज़ें प्रचुरता में होती हैं। Native to South America but now grown world wide. वैसे तो ये साउथ अमेरिका का प्लांट है, लेकिन आजकल ये पूरे संसार में उगाया जाता है। देखिए यहाँ पर लगाया हुआ है, ये जिन्होंने लगाया है वो भी बता रहे हैं और हमने जो देखा है वो भी बिल्कुल सत्य है। तो देखिए इसमें किस तरह से लगाया है, ये खेत में लगाया हुआ है, मेड़ बना करके, डोलियां बना करके उनके ऊपर लगाया हुआ है। इसका botanical name Cucurbita pepo, sub species pepo, that belong to Cucurbitaceae family. तो कुकुरबिटेसी फैमिली में जितने प्लांट होते हैं वो सब बेल के रूप में होते हैं, लेकिन ये आप देख रहे हैं बेल के रूप में नहीं है, अधिकतर बेल के रूप में होते हैं वो। Common name zucchini squash black beauty, zucchini squash, summer squash, vegetable marrow, pumpkin आदि नामों से इसे जाना जाता है। तो इसे आप अगर मार्केट में देखेंगे तो बिल्कुल खीरे की तरह होता है, जैसा खीरा होता है उस तरह का होता है। इसकी बहुत सारी वैरायटी हैं जो गोल, लंबे, छोटे, बड़े, मटके की आकार के आदि तरह के इसके फ्रूट होते हैं, फल होते हैं, सब्जी होती है, जिसे आप मार्केट में ले सकते हैं। लेकिन ये जो हम वैरायटी हम दिखा रहे हैं ये बहुत ही अच्छी है और यही ज़्यादा चलन में है।
और इसे मैरो इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें मज्जा जैसे बोन में होती है, मज्जा उस तरह की होती है। इसे दवाइयों में प्रयोग करते हैं। जो इसका गूदा होता है उसका डिकॉक्शन जो है वो जो आंतों में स्वेलिंग हो जाती है उसे ठीक करता है, बीज कीड़ों को दूर करता है और मूत्र ज़्यादा लाता है तथा prostate gland को ठीक करता है और इसकी पत्तियां कहीं से जल कट जाए तो उस पर लगाने से ठीक हो जाता है। प्रोपेगेशन, बीज एक से डेढ़ इंच गहरे गीली मिट्टी में बोएं और इसका जो टेम्परेचर होना चाहिए वो अट्ठारह से इक्कीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए, तभी ये अच्छे से उगते हैं। और एक बार इन्हें उगा करके फिर जब ये थोड़े बड़े हो जाएं तो इन्हें हटा करके दूसरी जगह लगा देना चाहिए और इनके बीच, दो पेड़ों के बीच, दो पौधों के बीच करीब जो है दो से तीन फीट का अंतर होना चाहिए ताकि ये अच्छे से फल फूल सकें और फल और सब्जी आपको दे सकें, अन्यथा उतना नहीं लाभ होगा। Thanks a lot for watching complete video and if you like it please don't forget to like and subscribe my channel for more such videos. Thank you.